अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जी बच्चे, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है invertebrate nervous system. तो जितने भी सेल्स हैं आपको पता है, चाहे वर्टिब्रेट के हों चाहे इनवर्टिब्रेट के हो, वो स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड तो देते ही हैं, ठीक है बच्चे, और इंटरनली भी और एक्सटर्नली भी। अगर हम सिंपल से स्टार्ट करें, जैसे जो इन्वर्ट सा, सादा किस्म के इन्वर्टिब्रेट्स हैं, जैसे प्रोटोजोआ या स्पॉन्जेस हो गए, तो इनमें प्रॉपर nervous system तो मौजूद नहीं होता, लेकिन इसके बावजूद ये एक्सटर्नल और इंटरनल स्टिमुलस को रिसीव करते हैं, उन पर रिस्पॉन्स भी देते हैं। बहुत सी मूवमेंट इनमें इस किस्म की होती है जिसमें इन्होंने बाकायदा रिस्पॉन्स शो करना होता है, जैसे बीटिंग ऑफ फ्लैजेला हो गए, सीलिया हो गए हैं, तो लाइट इंटेंसिटी को रिस्पॉन्स देना, तो ये इस किस्म का है, ये जिसमें बाकायदा nervous system की ज़रूरत नहीं होती बस, लेकिन इतनी कोऑर्डिनेशन होती है कि जिसमें ये किसी स्टिमुलस को रिसीव कर लें और इसके बाद आगे की जानिब रिस्पॉन्स भी दे दे। इसका मतलब है कि ट्रू nervous system सिर्फ़ और सिर्फ इन एनिमल्स के अंदर पाया जाता है जिनमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो। जिनमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगी उनमें प्रॉपर nervous system भी नहीं होता, जैसे प्रोटोजोआ या स्पंजीज हो गए, इनके अंदर ये nervous system एबसेंट होता है। तो मुख्तलिफ़ किस्म के ट्रेंड्स बनाए हैं हमने जिसमें बताते हैं कि जो nervous system है ये कैसे सिंपल से, जैसे जैसे एनिमल भी सिंपल से कम्प्लेक्स होते हैं उनमें nervous system भी प्रॉपरली उसी तरीके से कम्प्लेक्स होता जाता है। हम फर्स्ट टू ट्रेंड पे आज फोकस करेंगे। तो फर्स्ट ट्रेंड है नर्व नेट, जो कि निडेरियंस के अंदर पाया जाता है। निडेरियन बहुत ही सिंपल किस्म की इसमें ऑर्गेनाइजेशन होती है, सिंपल सा नर्व नेट, बस इसमें nervous system किस पर मुश्तमिल होता है, एक नर्व नेट पर मुश्तमिल होता है। जैसे ये देखो आप हाइड्रा वगैरह आ गए, बस अब हाइड्रा में क्या है, एक नर्व नेट है, इसकी पूरी बॉडी के अंदर ना ये इस तरह से एक जाल सा बिछा होगा न्यूरॉन का, बस यही इसका सिस्टम है। तो किसी भी बॉडी की किसी भी डायरेक्शन से स्टिमुलस रिसीव होगा और पूरी बॉडी ओवरऑल जो है वो इसको फिर क्या करेगी, यानी रिस्पॉन्स देती है। तो बाकायदा क्लस्टर ऑफ न्यूरॉन नहीं होते हैं, बाई डायरेक्शनल इनमें न्यूरॉन मौजूद होते हैं, किसी भी साइड से नर्व इम्पल्स मूव कर सकती है, यानी किसी भी बॉडी की तरफ से इनको स्टिमुलस मिलेगा और नर्व इम्पल्स बॉडी के किसी भी हिस्से में स्टार्ट हो सकती है और पूरी बॉडी में फैल सकती है। तो ये स्लो मूविंग एनिमल जैसे जेलीफिश हो गई है, वो अपनी साइड पे एक तरफ को बॉडी को रखते हैं, तो उनके अंदर ये जो है इस किस्म का जो nervous system है ये मौजूद होता है। दूसरा है इकाइनोडर्मेटा, इसमें ये भी इसमें भी फर्स्ट ट्रेंड को ही फॉलो करते हैं। इनमें जैसे सी स्टार्स वगैरह जो आगे हैं, इनमें भी न्यूरॉन का जाल होता है, लेकिन थोड़ा सा ज़रा एडवांस आ जाता है कि इनमें तीन किस्म के रिंग होते हैं। जैसे ये जो फर्स्ट नर्व है ये सर्कमोरल रिंग बनाते हैं नर्व, यानी पहला जो न्यूरॉन का नेटवर्क है स्किन के नीचे मौजूद होगा। जो स्टार फिश की पाँचों ऐसे होते हैं ना, जो स्टार फिश ऐसे तो पांचों बाजुओं के अंदर ऐसे मूव करेगा, यही सर्कल से रिंग स्किन के बिल्कुल नीचे की जानिब मौजूद होगा। दूसरा मसल को कंट्रोल करता है, तो आपको पता है कि उसके अंदर जो स्केलेटन होता है वो ऑसिकल्स होती हैं, प्लेट्स, उनके दरमियान में मौजूद होता है और मसल्स को कंट्रोल करता है। और तीसरा जो है वो ट्यूब फीट को कंट्रोल करता है, जो मूवमेंट में आपने nervous system इसका पूरा वाटर वैस्कुलर सिस्टम पढ़ा बी पेपर में, तो इनको कंट्रोल करता है। ये तीन नर्व नेट होते हैं, बाकायदा सिस्टम नहीं है, न्यूरॉन के नेटवर्क ही हैं जो कि तीन है और बॉडी के अंदर मौजूद होते हैं। जैसे फर्स्ट वन है एक्टोन्यूरल है, ये प्रिमिटिव एपिडर्मल इन पोजीशन है, यानी जहाँ पर एपिडर्मस थी वहीं पर मौजूद होता है और सेंसरी फंक्शन भी है, यानी रिसीव भी करता है और पैगाम भेजता भी है। दूसरा रेडियल नर्व है जो हर बाजू के अंदर रन करता है। और तीसरा हाइपोन्यूरल सिस्टम जो मैंने अभी आपको बताया बॉडी के अंदर डीप मौजूद होता है और इसका काम मोटर फंक्शन होता है कि नहीं बस जो अमल करना है, यानी बॉडी ने जो रिस्पॉन्स देना है, भागना है, सी स्टार फिश या ने प्रीडेटर से भागना है, जो भी रिस्पॉन्स देना है, ये उनके पैगामात को इसके मसल्स तक फैलाता है। तो बाकायदा सिस्टम हेड वगैरह इसके अंदर भी मौजूद नहीं है, है न्यूरॉन का नेटवर्क ही, लेकिन तीन है। तो निडेरियन से थोड़ा सा कह सकते हैं एडवांस आ गया है। तो जी बच्चे, दूसरा ट्रेंड होता है, सेकंड ट्रेंड है सेफलाइजेशन। सेफलाइजेशन का मतलब होता है हेड का बनना, यानी ब्रेन बनने का आगाज़ होना। बाकायदा मुनज़्ज़म किस्म का ब्रेन तो नहीं बन गया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ एडवांस एनिमल्स के अंदर ना रिसेप्टर्स और नर्वस टिश्यू बॉडी के इंटीरियर, यानी जहाँ पर हेड होता है वहाँ पे इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं, जैसे फ्लैट वर्म्स, राउंड वर्म्स वगैरह के अंदर। तो चूँकि बॉडी के आगे वाली साइड पे इकट्ठे हो गए तो इन्होंने प्रिमिटिव किस्म का ब्रेन कह सकते हैं, तो इस किस्म का हेड बनना शुरू हो गया, हेड वाले हिस्से में बनना शुरू हो गई, तो ब्रेन फॉर्मेशन की तरफ एक अहम पेशरफ्त थी, ब्रेन तो नहीं बना, अलबत्ता इनका बॉडी के आगे वाले हिस्से में इकट्ठे हो जाने की वजह से सेफलाइजेशन का आगाज़ हो गया, यानी यानी इब्तदाई स्टेप था सेफलाइजेशन यानी ब्रेन फॉर्मेशन की तरफ। तो गैंग्लियन बन गया है जिसको प्रिमिटिव ब्रेन भी कह सकते हैं। तो यहाँ से मुख्तलिफ़ किस्म के नर्व कॉर्ड्स निकलते हैं जो दोनों साइड्स पर बॉडी के होते हैं। उन उनमें से कुछ सेंसरी इंफॉर्मेशन होते हैं, यानी जो गैंग्लियन की तरफ पैगाम लाते हैं, और कुछ मोटर इन फंक्शन होंगे जो गैंग्लियन से पैगाम जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक लेके जाएंगे कि बॉडी ने क्या अमल करना है। जैसे आप ये देखो, ये आप देखो थोड़ा सा ब्रेन यहाँ पे हो गया ना, इकट्ठा हो गया, बाकायदा ब्रेन तो नहीं है, यानी आगाज़ हो गया यहाँ पे सेफलाइजेशन का। प्रिमिटिव ब्रेन यानी गैंग्लियन है, ये इसमें से नर्व कॉर्ड निकल रहे हैं जो चारों तरफ ऐसे फैल रहे हैं। तो पैगाम आएगा, फिर गैंग्लियन से पैगाम जाएगा और जिस हिस्से ने रिस्पॉन्ड देना होगा बॉडी की वही हिस्सा जो है वो रिस्पॉन्स देगा। ये दो किस्म का जो ट्रेंड था, बाकी पांच ट्रेंड है जिसको हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चे ये बहुत बहुत अहम क्वेश्चन है, अक्सर क्वेश्चन आता है कि what are the five trend in invertebrate nervous evolution, in nervous system के एवोल्यूशन के पॉइंट से जो फाइव ट्रेंड है वो कौन से हैं। वैसे तो ये एक दिन में पढ़ाने वाला क्वेश्चन था इकट्ठा, लेकिन यहाँ पे थोड़ा वीडियो सेंड का प्रॉब्लम होता है जिसकी वजह से मैं बहुत थोड़ा थोड़ा करके आपको पढ़ा रही हूँ कि ताकि क्योंकि वीडियो सेंड हो जाए थोड़ा इशू होता है। तो बाकी third fourth and fifth trend हम इंशाल्लाह इसको नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे।